नमस्कार, मैं Monish Maurya, Avadh Academy में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है Time and Work, अर्थात समय और कार्य, भाग चार। इससे पहले आप इस टॉपिक का भाग एक से तीन देख चुके हैं। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, पहले वो वीडियो देखें जिससे बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, तभी आज का टॉपिक उन लोगों को समझ में आएगा। तो समय बर्बाद ना करते हुए आते हैं पहले क्वेश्चन पे। पहला सवाल है, यदि पाँच पुरुष अथवा आठ महिलाएँ किसी कार्य को बारह दिन में कर सकते हैं, उसी कार्य को दो पुरुष और चार महिलाएँ कितने दिन में कर पाएँगे? यहाँ पे अथवा लिखा है, चाहे या लिखा हो, या इंग्लिश में लिखा हो तो और लिखा होगा, तो कंफ्यूज नहीं होना, इन सब का मतलब एक ही होता है। और तथा और और लिखा है वहाँ पे मतलब बदल जाता है। तो यहाँ पे है पाँच पुरुष हों या आठ महिलाएँ हों, कार्य समाप्त होने में बारह दिन ही लगेंगे। तो हम कह सकते हैं पुरुष हों पाँच और या महिलाएँ फीमेल हों आठ, समय कितना लग रहा है? आठ, बारह दिन। हम समझ रहे हैं, अगर पुरुष पाँच हों तो भी बारह दिन लग रहा है और महिलाएँ आठ हों तभी भी बारह ही दिन लग रहा है। तो पुराना सवाल अगर हम देखना चाहें, यहाँ पे पहले हम एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम के लिए जो कॉमन वैल्यू है वो हटा सकते हैं। कॉमन कितना मिला? बारह। लेकिन हटाने का मतलब यहाँ पे ये नहीं है उसको हट बिल्कुल काट के हटा दें, उसको यहाँ पे कॉमन काट के इधर लिख लेना है। कॉमन वैल्यू लिखने से होता क्या है, संख्या छोटी हो जाती है, हमें एलसीएम लेने में आसानी रहती है। अब जब हमने बारह कॉमन लेकर के इधर लिख दिया है, बचा कितना है? पाँच और आठ। पाँच और आठ का एलसीएम हमने ये भी बता रखा था एलसीएम के लिए, अगर कुछ भी कॉमन नहीं है तो दोनों को आपस में गुणा कर सकते हैं। पाँच गुणे आठ, पाँच और आठ का एलसीएम आ गया चालीस। अब कार्यक्षमता पलट जाएगी, ये हो जाएगा आठ, ये हो जाएगी पाँच। ये आ गई कार्यक्षमता। ये समय था, ये कार्यक्षमता, कार्यक्षमता गुणे समय कुल कार्य आता है। पिछले वीडियो में मैं बता चुका हूं, आप समझिएगा। ये जो कार्यक्षमता आई है एक आदमी की और एक महिला की कार्यक्षमता आई है। अब सवाल बोल रखा है उसी कार्य को दो पुरुष और चार महिलाएँ कितने दिन में करेंगे। एक पुरुष खाता है आठ लड्डू, तो दो पुरुष कितने लड्डू खाएँगे? सोलह। और एक महिला खाती है पांच लड्डू और चार महिलाएँ कितना खाएगा? बीस। हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा सोलह। बीस प्लस सोलह कितना होता है? छत्तीस। ये एलसीएम कितना था? बारह गुणे चालीस। इस ये जो कार्यक्षमता है इन दोनों का योग, इसे हम भाग दे देंगे, बटे हो जाएगा छत्तीस, बारह गुणे तीन छत्तीस, ये आ जाएगा चालीस बटे तीन। जब चालीस को हम तीन से भाग दे रहे हैं तो हमें मिल रहा है तेरह से ही एक बटे तीन दिन।
सवाल के लिए कंफ्यूज नहीं होना है, पिछले वीडियो में हम इस टॉपिक के बहुत सारे सवाल देख चुके हैं विस्तार से। अगला सवाल है, अगला सवाल कहता है यदि तीन पुरुष या चार महिलाएं किसी खेत को तैंतालीस दिन में जोत सकते हैं। फिर समझिएगा या लिखा है, या से आप कंफ्यूज मत होइएगा, या हो अथवा हो सबका मतलब एक ही है। बोल रखा है ये तीन पुरुष या चार महिलाएं किसी खेत को तैंतालीस दिन में जोत सकते हैं, तो सात पुरुष और पांच महिलाएं उस खेत को जोतने में कितना समय लगाएंगे। फिर से वही सवाल, मेल एंड फीमेल। मेल कितने हैं? तीन अथवा या या महिलाएं कितनी हैं? चार। पुरुष तीन हो तभी भी तैंतालीस दिन लग रहा है और महिलाएं चार हैं तभी भी तैंतालीस ही दिन लग रहा है। दोनों में हमें कॉमन मिल गया तैंतालीस, इसको लिख लिया। अब बचा तीन और चार, तीन और चार का एलसीएम बारह, तीन चार में कार्यक्षमता पलट जाएगी, हो जाएगा चार और ये हो जाएगा तीन। कहने का मतलब ये हुआ एक पुरुष की कार्यक्षमता है चार और एक महिला की कार्यक्षमता है तीन। यहाँ पे बोल रखा है सात पुरुष गुणे सात और पांच महिलाएं गुणे पांच, तो सात गुणे चार हो जाएगा अट्ठाईस और पाँच गुणे तीन हो जाएगा पंद्रह। अट्ठाईस पंद्रह जब दोनों को जोड़ लेंगे ये तो हो जाएगा अट्ठाईस पंद्रह आठ पाँच तेरह और ये तैतालीस, ये तैतालीस था ऊपर, ठीक है। तैतालीस से हमें भाग देना है, ये कट जाएगा, हमें मिलेगा बारह दिन। कहने का मतलब ये हुआ बारह पुरुष और पांच महिलाएं उसी खेत को बारह दिन में जोत लेंगे। अगला सवाल है, यदि सोलह पुरुष या बीस स्त्रियां एक काम को पच्चीस दिन में कर लेती हैं तो अट्ठाईस पुरुष और पंद्रह स्त्रियां उस काम को कितने दिन में कर पाएंगी? समझिएगा। फिर से है मेल एंड फीमेल। मेल कितने हैं? सोलह और फीमेल कितनी है? बीस। ये लोग अगर सोलह आदमी हैं तभी भी पच्चीस दिन लग रहा है और महिलाएं बीस हैं तभी भी पच्चीस ही दिन लग रहा है। तो पुराना सवाल हमें मिल रहा है, दोनों में हमें पच्चीस कॉमन मिल गया, लिख लिया हमने। अभी कुछ और कॉमन है, कॉमन कितना है? दोनों में हमें कॉमन दिख रहा है चार। जब चार कॉमन ले लेंगे तो हमें बचेगा चार गुणे चार सोलह, चार गुणे पाँच बीस। अब बचा चार और पाँच, अब तो कुछ कॉमन मिल नहीं रहा है। चार पाँच का एलसीएम कितना हो जाएगा? बीस। अब चार पाँच का एलसीएम बीस आ गया, कार्यक्षमता पलट जाएगी, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा चार। समझिएगा, यहाँ पे बोल रखा है अट्ठाईस पुरुष और पंद्रह स्त्रियां, तो एक पुरुष की कार्यक्षमता है पाँच, अट्ठाईस पुरुषों की कार्यक्षमता पाँच गुणे अट्ठाईस, एक महिला की कार्यक्षमता है चार, पंद्रह महिलाएं, पंद्रह गुणे चार हो जाएगा। इसको हम जोड़ गुणा कर सकते हैं, आठ गुणे पाँच चालीस, हासिल आया चार, पाँच गुणे दो दस, चार चौदह, जब पंद्रह गुणे चार साठ। तो जब हम जोड़ लेंगे इन दोनों वैल्यू को हमें मिलेगा दो सौ। अट्ठाईस पुरुष और पंद्रह महिलाओं की कार्यक्षमता का योग हो जाएगा दो सौ। भाग दे देंगे दो सौ से, ये हमें दिखेगा पच्चीस गुणे चार सौ होता है, दो बार गया, ये आ गया दस। आंसर हमें मिल रहा है दस दिन। अगला सवाल, अगला सवाल है बीस आदमी अथवा चौबीस औरतें किसी काम को बीस दिन में कर सकती हैं। यदि तीस आदमी तथा बारह औरतें उस काम को पूरा करने का ठेका लें तो वे कितने समय में पूरा कर पाएंगे? फिर से देखते हैं, यह आदमी, यह औरतें। आदमी हैं बीस, औरतें हैं चौबीस। आदमी बीस होते हैं तभी भी बीस ही दिन लग रहा है और औरतें चौबीस हैं तभी भी बीस ही दिन लगता है। यहाँ पे कॉमन ले लिया हमने, कॉमन मिला बीस, लिख लिया। कॉमन अभी मिल रहा है चार, उसको भी लिख लेते हैं। और चार गुणे पाँच बीस होता है, चार गुणे छः चौबीस होता है। अब तो कुछ कॉमन है नहीं, इधर बचा पाँच, इधर बचा छः। पाँच छः में जब कुछ भी कॉमन नहीं तो इनको गुणा कर लेंगे। पाँच गुणे छः होता है तीस, और कार्यक्षमता जाएगी पलट, ये हो जाएगा छः, ये हो जाएगा पाँच। ठीक है, कार्यक्षमता पलट जाती है, कुछ भी अगर कॉमन नहीं है तो। अब बोल रखा है तीस आदमी और बारह औरतें उस काम को कितने दिन में कर पाएंगी। एक पुरुष की कार्यक्षमता है छः, तीस पुरुष की कार्यक्षमता कितनी हो जाएगी, छः गुणे तीस हो जाएगा एक सौ अस्सी। एक महिला की कार्यक्षमता है पाँच, बारह महिलाओं की कार्यक्षमता हो जाएगी पाँच गुणे बारह हो जाएगा साठ। इन दोनों को जब हम जोड़ेंगे तो हमें कार्यक्षमता का योग मिलेगा दो सौ चालीस। दो सौ चालीस से हमें दे देना है भाग। ये हमें दिख रहा है जीरो काट दिया, चार गुणे तीन हो गया बारह गुणे दो चौबीस। बीस में जब दो को भाग देंगे तो हमें मिलेगा दस दिन। ये हमारा आंसर होगा, पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगला सवाल है, यदि दस पुरुष या बीस स्त्रियां या चालीस बच्चे एक काम को सात महीने में कर सकते हैं तो पांच पुरुष, पांच स्त्रियां तथा पांच बच्चे एक साथ उस काम का आधा काम कितने समय में कर सकते हैं। यहाँ पे आधा काम बोल दिया तो आधा बोल दे, दो गुना बोल दे, तीन गुना बोल दे तो बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा। अगर आधा बोल रहा है तो एलसीएम का आधा कर लेना है, अगर दो गुना बोलेगा तो एलसीएम का दो गुना। यहाँ पे सवाल को देखते हैं। ये है आदमी, औरतें और बच्चे। आदमी कितने थे? दस। औरतें कितनी थीं? बीस। और बच्चे थे चालीस। इसने बोल रखा है दस पुरुष हों या बीस औरतें हों या चालीस बच्चे हों, समय लगेगा सात ही माह, ठीक है, सभी में सात माह लग रहा है। यहाँ पे अथवा या या का मतलब यही है, वो वैल्यू सब में गुणा हो रही है। अब सभी में हमें कुछ कॉमन दिख रहा है, कॉमन कितना मिला? सात माह। और कॉमन कुछ और दिख रहा था क्या? जीरो। जीरो का मतलब दस, ठीक है। अब तो कुछ कॉमन है नहीं, बचा एक दो और चार। एक दो चार का एलसीएम होता है चार। चार में एक कितनी बार जाएगा? चार बार। चार में दो भाग देंगे तो बचेगा, भागफल आएगा दो। चार में जब चार को भाग देंगे तो भागफल आएगा एक। कहने का मतलब ये हुआ, एक पुरुष की क्षमता है चार, एक महिला की क्षमता है दो और एक बच्चे की क्षमता है एक। अब सवाल बोल रहा है पांच पुरुष पांच महिला पांच बच्चे। एक पुरुष की क्षमता चार, पांच पुरुष के लिए हो जाएगा बीस। एक महिला का क्षमता दो, पांच महिलाओं के लिए क्षमता हो जाएगी दस। और एक बच्चे का क्षमता है एक, पांच बच्चे का क्षमता हो जाएगा पांच। इन सबको जब हम जोड़ेंगे तीनों वैल्यू को, हमें मिल जाएगा जोड़ने पे पैंतीस। पैंतीस से हमें भाग देना है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है, सवाल ने बोल रखा है आधा कार्य, ठीक है। अगर पूरा कार्य किया होता तो पैंतीस से भाग दे लिया होता, लेकिन आधा कार्य बोला है, पूरे एलसीएम को आधा कर लिया या एक बटे दो से गुणा कर लिया। तो ये हमें दिख रहा है पैंतीस गुणे दो सत्तर, ऊपर भी सात गुणे दस सत्तर दिख रहा था, हमें मिला चार माह। दूसरा ऑप्शन है, सवाल बहुत ही आसानी से लग रहे हैं, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है मुश्किल से चार या पाँच सेकंड लगेंगे। और किसी सवाल में एक मिनट से ज़्यादा लगता है तो हमें वो सवाल लगाना ही नहीं है, ठीक है। और अगर आप प्रैक्टिस में होंगे तो मोस्टली सवाल आपके दस सेकंड के अंदर लगेंगे। अगला सवाल देखते हैं। सवाल बोल रखा है एक आदमी अथवा, अथवा से भी कंफ्यूज नहीं होना, अथवा या या एक ही बात होती है। यदि एक आदमी अथवा दो औरतें अथवा तीन लड़के किसी कार्य को पूरा करने में अट्ठासी दिन लगाते हैं तो एक आदमी, एक औरत और एक लड़का मिलकर काम को कितने समय में पूरा करेंगे। यहाँ पे है एक आदमी, आदमी हो एक, औरतें हैं दो और बच्चे हों मतलब कि बॉय तीन, ये चाइल्ड भी लिख सकते थे। यहाँ एक आदमी हो या दो औरतें हों या तीन बच्चे हों, समय कितना लगेगा? अट्ठासी दिन। सभी को हमने अट्ठासी से गुणा कर लिया।
अब तीनों वैल्यू में जो वैल्यू कॉमन दिख रही है उसको हटा सकते हैं और उधर लिख लेंगे एलसीएम की जगह पे। हमें मिला अट्ठासी। ठीक है, अब तो कोई वैल्यू कॉमन है नहीं। अब देखते हैं एक दो और तीन का एलसीएम, एक दो तीन का एलसीएम होगा छः, छः में जब एक को भाग दिया आया छः, छः में जब दो को भाग दिया तो हमें मिला तीन, जब छः में तीन को भाग दिया हमें मिला दो। कहने का मतलब ये हुआ एक आदमी की कार्य क्षमता है छः, एक महिला की कार्य क्षमता है तीन और एक बच्चे की कार्य क्षमता है दो। तो यही पूछ रहा है एक आदमी, तो इसको लिखने की गुणा करने की जरूरत नहीं है, हमें ऐसे ही दिखता छः तीन और दो, छः तीन नौ और दो हो गया ग्यारह। ठीक है, तो ग्यारह से हमें भाग दे देना है, ग्यारह गुणे आठ अट्ठासी, ये आठ गुणे छः अड़तालीस दिन हमारा आंसर आ गया। ऑप्शन है थर्ड। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है आठ पुरुष या सत्रह महिलाएं, यहाँ पे फिर से या लगा है। ठीक है, ये चीज हमेशा ध्यान देना है, या लगा है या तथा लगा है। सवाल बोल रखा है आठ पुरुष या सत्रह महिलाएं एक घर को तैंतीस दिन में पेंट कर सकते हैं। बारह पुरुष तथा चौबीस महिलाओं द्वारा ऐसे तीन घरों को उसी दर से पेंट करने के लिए अपेक्षित दिनों की संख्या क्या है। समझिएगा, यहाँ पे पुरुष दे रखा है आठ अथवा महिलाएं दे रखा है सत्रह। पुरुष आठ हो या महिला हो सत्रह, समय लगेगा तैंतीस दिन। तैंतीस दोनों में हमने गुणा कर लिया। अब इसमें कॉमन ले लेना है हमें, कॉमन कितना दिख रहा है तैंतीस, इसको लिख लिया। अब आठ और सत्रह बचा, आठ और सत्रह में कॉमन हमें कुछ भी नहीं दिख रहा है। जब कॉमन कुछ भी नहीं दिखेगा तो उनको गुणा कर लेंगे, ये हो जाएगा आठ गुणे सत्रह। ठीक है, कार्य क्षमता पलट जाएगी, हो जाएगा सत्रह, ये हो जाएगा आठ। अब सॉरी आठ था ये। अब सवाल पे आते हैं, बोल रखा है बारह पुरुष और चौबीस महिलाएं, हो जाएगा बारह पुरुष गुणे बारह, चौबीस महिलाएं तो हो जाएगा गुणे चौबीस। जब हम गुणा करेंगे पुरुषों को तो हो जाएगा सत्रह गुणे दो चौंतीस, हासिल आया तीन, सत्रह एकम सत्रह और तीन बीस अर्थात दो सौ चार। और जो चौबीस से गुणा करेंगे आठ को हो जाएगा आठ गुणे चार बत्तीस, हासिल आएगा तीन, आठ गुणे दो सोलह और तीन उन्नीस। इन दोनों वैल्यू को हमें गुणा कर दे, जोड़ लेना है, ये हो जाएगा छः नौ और तीन, भाग देना है। लेकिन इसने बोल रखा है ऐसे तीन घर मतलब तिगुना काम, तो तिगुना काम के लिए तीन से गुणा कर देंगे। अगर एक बटे तीन बोला होता तो एक बटे तीन से गुणा करते, लेकिन तिगुना बोल रहा है तो तीन से गुणा कर रहे हैं। तो हमें दिखेगा ग्यारह कॉमन मिल रहा है, ग्यारह गुणे तीन तैंतीस, ग्यारह गुणे तीन तैंतीस, ग्यारह छंग छाछठ, ये हो जाएगा तीन से काट देंगे हो जाएगा बारह, फिर तीन से कटेगा इसलिए तीन से हो जाएगा चार, चार से काटेंगे आठ को, चार गुणे दो आठ, ये हमें मिलेगा सत्रह गुणे दो चौंतीस दिन। तो सवाल थोड़ा कठिन था, लेकिन आप अपने ही कॉन्सेप्ट से, मतलब कि हमने अभी तक कॉन्सेप्ट को बदला ही नहीं है और सारे सवाल एक ही कॉन्सेप्ट में लग रहे हैं। अगला सवाल, अगला सवाल है, एक स्त्री, एक पुरुष और एक लड़का मिलकर एक काम को तीन दिन में पूरा कर सकते हैं। समझिएगा, यहाँ पे तीनों लोग मिलकर के बोला है। यदि एक पुरुष अकेला उसे छः दिन में, एक लड़का अकेला अट्ठारह दिन में पूरा कर सकता हो, तो एक स्त्री अकेले कितने दिन में पूरा करेगी? इस सवाल बहुत ही बेसिक सवाल है, शुरुआत में इस टाइप का सवाल लगा चुके हैं, लेकिन समझते हैं। यहाँ पे पुरुष का मतलब मेल, स्त्री का मतलब फीमेल और लड़का अर्थात बॉय, तीन लोग मिलकर काम कर लेते हैं तीन दिन में, जबकि बोल रखा है एक पुरुष उस काम को करता है छः दिन में, महिला को बता नहीं रखा है, एक लड़का जो है उसी काम को कर सकता है अट्ठारह दिन में। हमें छः, अट्ठारह और तीन, तीनों को एलसीएम मिलेगा अट्ठारह। अट्ठारह में जब हम छः को भाग देंगे तो हमें भागफल मिलेगा छः गुणे तीन अट्ठारह, अट्ठारह गुणे एक अट्ठारह और तीन गुणे छः अट्ठारह। तो यहाँ पे हमें ये समझ पा रहे हैं पुरुष, महिला और बच्चे तीनों की कार्यक्षमता का योग है छः, जबकि पुरुष की कार्यक्षमता है तीन और एक बच्चे की कार्यक्षमता है एक। ये तो दो चार ही आ रहा है, हमें तो योग छः लाना है। तो यहाँ से हमें चार में कितना जोड़ें छः आए, अर्थात दो। कहने का मतलब ये है जल्दी से हमने एक महिला की कार्यक्षमता निकाल लिया। अब एक महिला की कार्यक्षमता है दो, जबकि काम कितना है अट्ठारह, तो दो से भाग दे देंगे तो महिला का आ जाएगा समय, तो ये हमें मिलेगा नौ दिन। अर्थात एक महिला अगर पूरा काम अकेले करे तो काम समय उसको लगेगा नौ दिन। अगला सवाल है, दो आदमी और तीन लड़के एक काम को दस दिन में कर सकते हैं, जबकि तीन आदमी और दो लड़के उसी काम को आठ दिन में कर सकते हैं। तो दो आदमी और एक लड़का मिलकर उस काम को कितने दिन में कर लेंगे? यहाँ पे लगा है और। अभी तक आप जो सवाल देख रहे थे वहाँ पे लगा था या तो अथवा या तो या। यहाँ पे सवाल बदल चुका है और इस सवाल में हमें जादू करना सीखना है। जादू का मतलब यह है पुरुषों को या तो महिला या लड़के बना सकते हैं, या तो लड़कों को पुरुष बना सकते हैं। समझते हैं, सवाल बोल रहा है दो आदमी और तीन लड़के मिलकर किसी काम को कर सकते हैं दस दिन में, जबकि तीन आदमी और दो लड़के, तीन आदमी और दो लड़के वही काम करते हैं आठ दिन में। काम वही है, इसलिए हम साइन लगा रहे हैं बराबर का। जब इसको हम इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा दस गुणे दो बीस आदमी प्लस दस गुणे तीन तीस लड़के बराबर आठ गुणे तीन चौबीस आदमी प्लस आठ गुणे दो सोलह लड़के। पक्षांतर करेंगे तो हमें मिलेगा आदमी से आदमी घटाएंगे, चौबीस माइनस बीस चार आदमी, और तीस लड़कों से जब सोलह लड़के घटाएंगे तो हमें मिलेगा चौदह लड़के। तो यहाँ से कॉमन हमें मिल रहा है दो, दो से जब हम काट देंगे वैल्यू को दोनों को, हमें मिलेगा दो आदमी बराबर सात लड़के। ठीक है, तो हमें करना ये है, आदमी को या तो लड़के बना लेना है या तो लड़कों को आदमी। दो आदमी थे, इनको हमने बना लिया लड़के, दो आदमी बराबर सात लड़के। तो लड़के हो गए सात लड़के ये और तीन लड़के ये, सात प्लस तीन कितना हो जाता है दस लड़के। सवाल देखें, जब दस लड़के किसी काम को दस दिन में करते हैं तो एक लड़का करेगा कितने दिन में, सौ दिन में। कहने का मतलब सौ लड़कों का काम है। सौ कहाँ से आया, सात प्लस तीन दस लड़के किसी काम को अगर दस दिन में करते हैं तो एक लड़के का सौ दिन का काम। अब सवाल पूछा है दो आदमी और एक लड़का मिलके काम कितने दिन में कर लेंगे। दो आदमी को हम मानेंगे सात लड़के और एक लड़का और, सात लड़के और एक लड़का और, ये हो गए आठ लड़के। सौ लड़कों का काम है, आठ लड़के कितने दिन में करेंगे पूछ रहा है, तो सौ बटे आठ आंसर आएगा साढ़े बारह दिन। सवाल बहुत अच्छा था और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, चार आदमी तथा छह औरतें मिलकर किसी कार्य को आठ दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि तीन आदमी तथा सात औरतें मिलकर इसी काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं। तो बीस औरतें मिलकर इसे कितने समय में पूरा करेंगी। यहाँ पे भी तथा लगा है, ठीक है, अभी जिस टाइप का सवाल लगाया था उसी प्रकार का सवाल है। सवाल बोल रखा है चार आदमी तथा, तथा का मतलब प्लस छह औरतें किसी काम को करते हैं आठ दिन में, जबकि तीन आदमी तथा, तथा का मतलब प्लस सात औरतें वही काम करते हैं दस दिन में। ठीक है, इसको जब सॉल्व करेंगे तो आठ गुणे चार बत्तीस आदमी प्लस आठ गुणे छः अड़तालीस औरतें।
बराबर दस गुणे तीन तीस आदमी प्लस दस गुणे सात सत्तर औरतें। पक्षांतर करेंगे तो हमें मिलेगा बत्तीस आदमी में से तीस आदमी घटाएंगे तो हमें मिलेगा दो आदमी बराबर सत्तर औरतों में से अड़तालीस औरतें घटाएंगे हमें मिलेगा बाईस औरतें। दो आदमी बाईस औरतों के बराबर काम कर रही हैं, इसका मतलब जो कॉमन वैल्यू है हटा सकते हैं, हमें मिलेगा एक आदमी बराबर ग्यारह औरतें। अब फिर से हमें जादू करना है। चार आदमी थे, इनको हम औरतें बनाएंगे या औरतें मानेंगे, क्योंकि एक आदमी ग्यारह औरतों के बराबर काम कर रहा है तो चार आदमी चवालीस औरतों के बराबर काम करेगा। अब सवाल देखते हैं, चवालीस आदमी और छः सॉरी चवालीस औरतें और छः औरतें मिल करके कितनी हो गई? पचास औरतें। पचास औरतें किसी काम को करती हैं आठ दिन में, तो हो जाएगा पचास गुणे आठ। एक एक औरत का कितना काम हो गया? पचास गुणे आठ, चार सौ दिन। पचास औरतें आठ दिन लगाती हैं तो एक औरत चार सौ दिन लगाएगी, ऐसे भी कह सकते हैं। यह चार सौ औरतों का काम है। चार सौ औरतों का काम है, बीस औरतें कितने दिन में करेंगी? बीस औरतें, जीरो कट गया, दो से काटेंगे आएगा चार, पाँच गुणे चार बीस दिन। हमें ऑप्शन दिखाई दे रहा है, पहला ऑप्शन। अगला सवाल, और ये सवाल इस वीडियो का अंतिम सवाल है। सवाल बोल रखा है, तीन पुरुष तथा सात स्त्रियां एक कार्य पांच दिन में कर सकते हैं, जबकि चार पुरुष तथा छह स्त्रियां उसी काम को चार दिन में कर सकते हैं। तदनुसार दस स्त्रियों के एक दल को उसी गति से वह कार्य पूरा करने में कितना समय लगेगा? तो फिर से वही सवाल देखते हैं। तीन आदमी और सात औरतें किसी काम को करते हैं पाँच दिन में, जबकि चार आदमी और छह औरतें वही काम को करते हैं चार दिन में। गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा तीन गुणे पाँच पंद्रह आदमी प्लस पाँच गुणे सात पैंतीस औरतें बराबर चार गुणे चार सोलह आदमी प्लस चार गुणे छः चौबीस औरतें। पक्षांतर करने पे हमें मिलेगा पंद्रह और सोलह का अंतर एक आदमी और पैंतीस और चौबीस का अंतर ग्यारह औरतें। एक आदमी ग्यारह औरतों के बराबर काम कर रहा है तो दोनों इक्वेशन ही बराबर हैं। किसी भी इक्वेशन में आप सुविधा के अनुसार वैल्यू रख सकते हैं। हमने पहली वाली इक्वेशन में वैल्यू रख रहे हैं तो तीन आदमी बराबर और सात औरतें हैं। एक आदमी ग्यारह औरतों के बराबर काम कर रहा है ना, तीन आदमी को जब हम औरतें बनाएंगे तो हो जाएगा तैंतीस औरतें क्योंकि एक आदमी ग्यारह औरतों के बराबर तो तीन आदमी तैंतीस औरतों के बराबर काम करेंगे। इनको इनको जोड़ लेंगे तो हो जाएगा तैंतीस प्लस सात, तैंतीस सात होता है चालीस। चालीस औरतें हो गया। चालीस औरतें काम कर रही हैं कितने दिन में? पाँच दिन में। तो बोल रखा है दस औरतों का काम कितने दिन में होगा? दस से जब हम डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा चार। तो ये हो जाएगा चार को जब पाँच से गुणा करेंगे, चार पंजे बीस दिन लगेगा। बीस दिन, चौथा ऑप्शन दिखाई दे रहा है। दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइएगा वीडियो कैसा लगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक की बटन दबा दीजिएगा। Okay, thank you very much.